हेलो पंचों, स्वागत है आथ का अपने अभूबन ग्लासेस में आज हम अपने इस ग्लास में क्राफ़ बनाना सीखेंगे और ग्राफ़ में आज हमीं सीखेंगे थर्माकॉल्ट के ग्लासेस के फ्लावर पॉर बनाना तो चाहिए बिना किसी देनी के शिरू करते हैं ओभी स्टिक और डेकोरेशन के लिए कुछ स्टोन और लैस अब सबसे पहले हम क्या करेंगे इस गलास के शेप में । गत्दे से इसका सर्वल क्रशेएर और क्या करेंगे इस गलास के जडाई तो नाइन धे रखे एडिसे हम कट करें ह। इस तरीके से चीक है और उसके बाद हम इन दौनों ग्लासिस को इसे कट करें इन दौनों को ग्लुगन की हर्ण से ऐसे पेस्ट करेंगे कि इस तर्यके से हम और झॉट से थोड़ा स right करें और इसे इस लोगल से इस सिर्कल में पहले पेस्ट करेंके और पेस्ट करने के बार में ऐसे लंबी लंबी इस तरीके से स्ट्रिप्स कट करेंगे पेस्टिक लगाके इस तरीके से से पेस्ट करेंगे अब हम क्या करेंगे ग्रूगन की हेल्प से इन थार्मापॉब की ग्लासस को इस सट्रिके से पेस्ट करेंगे यह जो हमने अंदर पेस्ट किया है इसे हम अंदर की साइड रखेंगे और नीचे की साइड लिए वाइड प्रेंग एपर रहेगा यह इस तरीके से हमने ग्लूगन की हलसे से पेस्ट कर लिया अब हम इस जूट रोब को इससे ग्लूगन की हलसे से पेस्ट करेंगे दोनो इसी तरीके से पेस्ट कर लिया इस तरीके से हम पूरे में पेस्ट कर देंगे, अब हम क्या करेंगे, हमारे पास जो लैसे और डेकुरेटिव आइटम्स हैं, जैसे ये लैस है, इसे भी हम ग्लूगन की हैं से यहां उपर की साइड पूरा पेस्ट कर देंगे, और ये ही इस तरीके से निची की साइड अब ये इस तरीके से हमने चाहिस पेस्ट कर दिया है अब हम क्या चाहिए इसमें फ्लार्स तो यह हमारा थर्मबॉल की ग्लासस से फ्लारप बनकर तयार हो गया है उम्हीद करते हूं आपको को एक आप सेशन परसंद आया होगा तो ऐसे और आप सेशन और एसे वीडियो के लिए नहीं यूटुब चैनल आपके लिए आपको टाइब करें, सब्सक्राइब करें और शेयर जरू करें थैंक्यू